ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, हेलो एवरीबॉडी। कनाडा की तरफ से न्यू अपडेट आई है प्रोसेसिंग टाइम के रिगार्डिंग, जिसमें टूरिस्ट वीज़ा है, वर्क परमिट है और Study वीज़ा है और सुपर वीज़ास के प्रोसेसिंग टाइम चेंज हो चुके हैं। तो अब हम चेक करेंगे कि अगर आप इंडिया से टूरिस्ट वीज़ा लगाते हो या Study वीज़ा लगाते हो या वर्क परमिट लगाते हो तो कितना टाइम लगेगा। तो अब हम फर्स्ट चेक करेंगे टूरिस्ट वीज़े का। तो इसमें है टेम्परेरी रेजिडेंट, जिसमें विजिटर्स, स्टडी, वर्क आता है। तो आउटसाइड कनाडा जिसमें है इंडिया। तो अब हम इंडिया का चेक करते हैं, ये रहा इंडिया का। तो इसका प्रोसेसिंग टाइम है 190 दिन, 190 डेज हो गया है। पहले से ज़्यादा प्रोसेसिंग टाइम हो चुका है, क्योंकि 6 अक्टूबर में ये 179 डेज थे, तो अब बढ़ चुका है प्रोसेसिंग टाइम टूरिस्ट वीज़े का। तो ये अपडेट जो है 12 अक्टूबर 2021 की है। आप खुद भी जाके कनाडा की वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। तो अब आते हैं स्टडी परमिट के। ये आउटसाइड कनाडा है, तो इसे 14 वीक्स लगेंगे। तो ये है 12 अक्टूबर 2021 का अपडेट, यानी कि आप कोई इंडिया से स्टडी वीज़ा लगाता है तो उसके 14 वीक्स लगेंगे प्रोसेसिंग। पर ये आपकी कंप्लीट एप्लीकेशन होनी चाहिए, तब आप जब सबमिट करते हो तब से ये प्रोसेसिंग टाइम काउंट होता है, यानी कि इस टाइम लगा रहे हो, हर वीक चेंज होता है। तो अब हम आते हैं वर्क परमिट पर आउटसाइड कनाडा। तो ये इंडिया से ही हम चेक कर रहे हैं, ये हम इंडिया से चेक कर रहे हैं। तो ये है 33 वीक्स। तो यानी कि अगर कोई वर्क परमिट का वीज़ा अब लगा रहा है और उसकी कंप्लीट एप्लीकेशन है तो 33 वीक्स लगेंगे। तो ये 12 अक्टूबर 2021 का है। तो अब हम चेक करते हैं इनसाइड कनाडा, यानी कि कनाडा में ही अगर आप स्टडी अपने Study वीज़ा लगा रहे हो तो कितना टाइम लगेगा। तो इसे भी 14 वीक से ही लगेंगे। तो अगर आप कनाडा में हो इनसाइड और अपना वर्क जो परमिट है उसे एक्सटेंड कराना है तो कितने दिन लगेंगे? तो ये लगेंगे, ऑनलाइन अप्लाई होता है, पेपर बेस भी होता है, 88 डेज, 88 डेज जिसमें कंप्लीट एप्लीकेशन होनी चाहिए। ये अपडेट 12 अक्टूबर 2021 की है। तो अब हम बात करते हैं अपना ये विजिटर वीज़ा जो इनसाइड कनाडा लगा रहे हैं।
इनके 130 दिन, यानी कि ये कनाडा में बैठ के अपना विजिटर वीज़ा इनसाइड लगा रहे हैं, तो 130 दिन है, 130 डेज़। तो इसमें लिखा हुआ है, आप देखिए 12, इसमें लिखी हुई है कि the processing time does not including time taking for fingerprint जो आपके आते हैं, जिसमें आपकी बायोमेट्रिक्स होती हैं, पर जब आप रिसीव करते हैं अपने पासपोर्ट और पुट और वीज़ा लगता है और रिटर्न टू यू, तो ये 12 अक्टूबर का है। यहाँ लिखा है only valid study and work permit holder can apply temporary resident visa from inside, यानी कि कोई स्टडी कर रहा है और काम कर रहा है वहाँ पर, तो ये अप्लाई कर सकते हैं। तो अब आते हैं हम सुपर वीज़ा, जिसमें पेरेंट्स एंड ग्रैंड पेरेंट्स आते हैं। तो ये है इंडिया से हम अप्लाई कर रहे हैं अपने पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स का। तो ये है, चेक करते हैं, जिसमें 47 डेज़ प्रोसेसिंग टाइम है पूरी फाइल कंप्लीट करने का। तो यानी कि फोर्टी सॉरी 47 डेज़, फिर दोबारा रिपीट करी हूँ, 47 डेज़। तो अब आते हैं हम, तो ये एक्स इनसाइड सॉरी यहाँ पर हम सुपर वीज़ा की कंप्लीट हो चुका है। तो अब दूसरा सेक्शन इकोनॉमिकल क्लास इमिग्रेंट्स में आते हैं, जिसमें हम देखते हैं कनाडा एक्सपीरियंस क्लास के लिए ऑलरेडी अप्लाई, तो ये है सिक्स मंथ, और नहीं अप्लाई है तो ये है सिक्स मंथ। तो ये 12 अक्टूबर यानी कि उतना ही प्रोसेसिंग टाइम है। तो अब हम जो सेल्फ क्यूबिक केयर गिवर का तो अभी कोई प्रोसेसिंग टाइम नहीं आ रहा है, तो हर बारी हम चेक करते हैं, ये नहीं होता है कोई भी अपडेट दोनों होम सपोर्ट वर्कर और चाइल्ड केयर प्रोवाइडर में। तो आगे अब आते हैं हम प्रोविंस नॉमिन्स में, और यस पाया एक्सप्रेस एंट्री, तो सिक्स मंथ लिखा है और ये पहले भी सिक्स मंथ चल रहा है तो अभी तक है। तो सेल्फ एम्प्लॉयर पर्सन फेडरेट में तो ये थर्टी सिक्स मंथ आता है, और क्यूबिक क्लास जो है फिफ्टी थ्री मंथ, और skill worker federal already apply, तो ये आता है सिक्स मंथ ऑनलाइन। अगर नहीं अप्लाई किया तब ये सिक्स मंथ आएगा। और आगे हम बात करते हैं फेडरेसिक की, आप देखिए सिक्स मंथ। उसके बाद स्किल वर्कर ऑलरेडी अप्लाई, ये आई ऑलरेडी अप्लाई, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स मंथ। अब है नॉट अप्लाई, हमने अप्लाई नहीं करा। फिफ्टीन टू सेवन यानी कि पंद्रह सौ सतारह मंथ, यानी कि फिफ्टी टू सेवनटीन मंथ। तो आगे हम आए स्टार्टअप पर, तो इसका भी एरर आ गया। तो आपने ऑलरेडी अप्लाई करा है कि नहीं करा है, तो थर्टी टू मंथ अगर नहीं अप्लाई करा है तो स्टार्टअप वीज़ा का तो बारह से सोलह मंथ। तो ये हर टाइम प्रोसेसिंग टाइम जो वीज़ास का है, कनाडा डिफरेंस वीज़ास कैटेगरीज़ के हैं, वो चेंज होते रहते हैं। तो ये अपडेट जो है वीकली चेंज होती रहती है। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि इस चैनल पर अपडेशन आती रहती है प्रोसेसिंग टाइम के रिगार्डिंग, इमिग्रेशन रिगार्डिंग और ट्रांसक्रिप्ट के रिगार्डिंग। अगर आप ट्रांसक्रिप्ट अप्लाई करना चाहते हैं, किसी भी यूनिवर्सिटीज़ की वेस कराना चाहते हैं, आई क्यू एस कराना चाहते हैं, तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं eight four two seven three two eight one five six.